देखिए, पहली बात यह है कि हमारी पार्टी ने कहा कि आखिर में सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट फाइनल होना चाहिए। तो एक बात तो ये है कि जजमेंट के बारे में हमारी जो भी राय है, लेकिन ये फाइनल है। दूसरी बात, सुप्रीम कोर्ट ने भी ये सोचा है कि ये डिस्प्यूट को एंड किया जाए और इसलिए इन्होंने ये जजमेंट दिया है। लेकिन ये जजमेंट के कुछ आधार हैं जिस पर प्रश्न उठ सकते हैं और उठते हैं। अभी हमें देखना पड़ेगा कि इस जजमेंट के बाद सुप्रीम कोर्ट ने भी जो कहा कि 1991 के जो कानून है, उस कानून की जिक्र उन्होंने की और आपको मालूम है कि उस कानून में स्पष्ट लिखा है कि और कभी भी धार्मिक स्थान पर कोई बदलाव या कोई इस प्रकार जैसे babri masjid को डिमोलिश किया गया, वो नहीं होना चाहिए। तो अगर ये बात है और जैसे babri masjid की तोड़ना सुप्रीम कोर्ट ने माना है कि वो बिल्कुल गैर कानूनी था, तो निश्चित रूप पर सरकार की पहले ये फ़र्ज़ बनता है कि जिन लोगों ने उस babri masjid को तोड़ा है और वो पिटिशन अभी भी जो कोर्ट में इतने सालों से पड़ी हुई है, उसको तुरंत उस पर एक्शन होना चाहिए। हमने ये भी कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने धर्मनिरपेक्षता और ये सारे असूलों पर बहुत कुछ कहा है, वो ठीक है, लेकिन प्रैक्टिकली स्पीकिंग इस जजमेंट के बाद तमाम लोगों को हम अर्ज करते हैं कि वो किसी प्रकार के ऐसे कोई गतिविधि न करे जो प्रोवोकेटिव हो, जो उकसाने वाले हो, किसी के खिलाफ कोई माहौल बनाने वाला है। क्योंकि पिछले बार भी हमने देखा कि बहुत सारे कम्युनल वायलेंस हुआ है, बहुत निर्दोष लोगों को मारा गया है, तो उस प्रकार का माहौल न बने, ये भी बहुत ज़रूरी है।
राष्ट्रीय जनता दल, चाहे हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हों, नेता प्रतिपक्ष हों, बाकी नेता हों, एक एक अदना कार्यकर्ता हो, जब माननीय सर्वोच्च न्यायालय महीनों भर से, महीने, कई महीने लगाए, जब तमाम दलील, साक्ष्य, सबूत को देख रहा था तो हमारा एक स्पष्ट मत था कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय जो भी फैसला दे, हम उसको, उसका स्वागत करें, सम्मान करेंगे, और हम कर रहे हैं। एक एक पूरी पीढ़ी इस पूरे मसले के कारण मैं समझता हूँ उसने भुगता है। हमारी, हमारे राजनीतिक सार्वजनिक सरोकारों से स्कूल, कॉलेज, रोजगार गायब हो गए। प्रतिदिन बैठ करके हम मंदिर मस्जिद करते रहे। तो माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने एक मत से यह फैसला दिया है और इस फैसले से एक नई नज़ीर बनी है। मस्जिद के लिए ज़मीन बताई गई है, राम मंदिर जो एक जो साइट था वहाँ राम मंदिर बने। अब जब एक बार ये फैसला आ गया है तो और उस फैसले के साथ कुछ और चीज़ें हैं जो हमें नहीं भूलना चाहिए। उन्नीस सौ उनचास में इंस्टॉलेशन को इलीगल माना गया। बयानबे सन बयानबे को 1992 वाले मसले पर भी बहुत सख्त राय दी है। तो एक जो हिंदुस्तान का सामाजिक ताना बाना है वो और कितना मजबूत हो, वो और कितना मिजाज उसका विशाल हो सागर की तरह, ये कोशिश माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने की है। हम सबको माननीय सर्वोच्च न्यायालय के इस फैसले को ज़मीन पे उतरने में मदद करनी चाहिए, ताकि एक बार जब ये क्लोजर हुआ ना तो हम रोजी रोटी थाली दवाई पढ़ाई की बात कर पाएं। बीते तीस पैंतीस वर्षों में हमारी वो बातचीत ठहर सी गई थी। इस तनाव को मैंने व्यक्तिगत जीवन में भी झेला है। हम लोगों की राजनीतिक जो हमारा मिजाज बना, इसी आंद-, ये आंदोलन जब अस्सी के आखिरी वर्षों में शुरू हुआ ना, हमें लगा कि इस मुल्क के ताने बाने को नष्ट करने की चेष्टा की जा रही है। बहुत भुगता हम सब ने व्यक्तिगत रूप से, शहरों को जलते मैंने देखा, स्वयं अपनी आंखों से देखा। मैं आग्रह करूंगा अपने तमाम देशवासियों से कि मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा, चर्च ये तभी तक मायने रखते हैं जब तक सामाजिक सौहार्द होता है। इबादत तब खूबसूरत लगती है जब हमारा आपसी रिश्ता बेहतर ढंग से सहेजा जाए। मैं उसकी अपील करता हूं, कोई पक्ष आहत ना महसूस करे। इस मुल्क का मिजाज अभी भी बापू के मुल्क के मिजाज वाला होना चाहिए, सबको समेट के चलने वाला, और वो राम की संकल्पना होनी चाहिए कि वैष्णव जन तो तेने कहिए पीर पर आई जाने रे।
पहली बात तो ये कि बहुत दिनों से ये लंबित था। अ, सुप्रीम कोर्ट सभी पक्षों को कई दशकों से इस पर बहस चल रही थी, सुन रहा था। मैं समझता हूँ सुप्रीम कोर्ट हमारे संविधान के द्वारा बनाई हुई वो संस्था है जो सभी नागरिकों की बात को और सभी पक्षों को सुनती है और न्याय को परिभाषित करते हुए उनको न्याय देती है। परम पूज्य बाबा साहब ने ये हमको, अ, संस्था दी संविधान के माध्यम से, इसके लिए वो है निर्णय का हम आदर और सम्मान करते हैं। हमारी राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन मायावती जी ने स्पष्ट कहा है कि जो भी फैसला हुआ है उसका सभी नागरिकों को सम्मान करना चाहिए, सभी पक्षों को सम्मान करना चाहिए और देश के लिए और संविधान और लोकतंत्र की मजबूती के लिए आवश्यक है कि सभी लोग शांति बनाए रखते हुए इसका फैसले का स्वागत करें, सम्मान करें और देश में जो अन्य प्रश्न हैं, सामाजिक आर्थिक प्रश्न, और उन सवालों पर अब हम आगे बढ़ें।
भारतीय राष्ट्रीय congress ayodhya मामले में सुप्रीम कोर्ट के निर्णय का सम्मान करती है। हम सभी संबंधित पक्षों व सभी समुदायों से निवेदन करते हैं कि भारत के संविधान में स्थापित सर्वधर्म समभाव तथा भाईचारे के उच्च मूल्यों को निभाते हुए अमन चैन का वातावरण बनाए रखें। हर भारतीय की जिम्मेदारी है कि हम सब देश की सदियों पुरानी परस्पर सम्मान और एकता की संस्कृति व परंपरा को जीवंत रखें।